Refusal एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है स्टूडेंट्स के लिए, specially for Australia and Canada. वो बहुत ज़्यादा सोचते हैं कि इतना अच्छा स्कोर लेने के बावजूद भी उनका Refusal कैसे आ गया, और एक बार ही नहीं कि दो बार तीन बार कंटिन्यूसली Refusal आते हैं, उनको Refusal को फेस करना पड़ता है। बट वो हर टाइम उनके माइंड में यही चलता है कि आइल्स क्रैक कर दिया, अच्छा स्कोर मिल गया, बट फिर भी Refusal क्यों है। मैं रितु राज E U visa consultancy से आप सभी के साथ ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई है जो Refusal की, आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। इससे रिलेटेड कुछ जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए। आप बाहर से सुनकर इतना आ जाते हैं कि आइल्स करने से बाहर चले जाते हैं। हर टेस्ट की अपनी अपनी कंडीशंस होती है, हर फाइल चाहे वो स्टडी की हो वर्क की हो, उनके अलग अलग टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं। जब भी आप आइल्स और पीटी करने की सोचें तो उससे पहले आपको तीन चार चीज़ें पता होना चाहिए। लाइक आपका एकेडमिक स्कोर क्या है, आपकी लास्ट क्वालिफिकेशन क्या है, आपकी स्टडी में गैप कितना है। इसके बिना अगर आप एडमिशन ले रहे हैं, आइल्स कर रहे हैं या अच्छा स्कोर, कितना भी अच्छा स्कोर ले लीजिए, अगर आपका पाँच छः साल का गैप है तो आपको प्रॉब्लम आएगी। और ये कोचिंग इंस्टीट्यूट में नहीं बताया जाता। मैं कोचिंग इंस्टीट्यूट वालों को भी सजेस्ट करना चाहूँगी कि जब भी बच्चे आइल्स और पीटी करने की सोचे तो उन उनसे कंप्लीट डिटेल लीजिए, ताकि उनको इन फ्यूचर प्रॉब्लम ना आए जब वो फाइल लगाए एम्बेसी में अपनी। क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, पेरेंट्स के लिए भी करता है, बच्चों के लिए भी करता है कि बार बार Refusal आता है कि अच्छा स्कोर भी है फिर भी Refusal आ रहा है, कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है फाइल में। और उनसे एजेंट अच्छा खासा पैसा भी ले रहे हैं Refusal के नाम पे कि बार बार आपका Refusal आ रहा है, आपकी ये फ़ीस है, आपका ये चार्ज है, हमें ये चेंज करना पड़ेगा, या हमें गैप को कवर करने के लिए आपका एक्सपीरियंस लगाना पड़ेगा, या स्टडी के फेक डॉक्यूमेंट बना।
बट ये दिए जाते हैं।
स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है जब एम्बेसी उनकी फ़ाइल को रिजेक्ट कर देती है। इसलिए फेक डॉक्यूमेंट से और जो फेक एक्सपीरियंसेस बनाए जाते हैं, जैसे अभी हाल ही में आपने पीछे सुना भी होगा, मैंने उसके ऊपर वीडियो भी डाली थी कि सेवन हंड्रेड स्टूडेंट्स को डिपोर्ट कर दिया गया। और कंटिन्यूसली जब Refusal आता है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, उनकी प्रोफाइल पूरी स्पॉइल हो जाती है। वो सोचते रहते हैं कि हम क्या करें, हमें क्या करना चाहिए।
और
अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता। इनफैक्ट आइल्स का जो स्कोर कार्ड है वो भी एक्सपायर हो जाता है, क्योंकि टू ईयर की लिमिट होती है उसकी। तो उनके लिए बहुत चैलेंजिंग हो जाता है और उनका बहुत टाइम और पैसा ख़राब होता है, जो उस टाइम पे समझ में नहीं होता, बार बार वो ट्राई करते रहते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको नॉलेज होनी चाहिए कि एम्बेसी के क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है, आपको प्रॉपर उसकी नॉलेज होनी चाहिए, तभी आपको आइल्स और पीटी करने के लिए स्टेप लेना चाहिए। अदरवाइज़ अपना पैसा ख़राब मत कीजिए, बार बार अच्छे से एडवाइस लीजिए, सजेशन लीजिए। कोचिंग इंस्टीट्यूट को भी मैं रिक्वेस्ट करूँगी वो बच्चों को प्रॉपर काउंसलिंग कीजिए उनकी, और फिर ही उनको आइल्स और पीटी।
के लिए रिकमेंड की
बहुत सी फाइलें अभी मेरे पास आई हैं जिनका मैं आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर कर रही थी।
और मुझे लगा कि ये बहुत ज़रूरी है आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करना। मैं नहीं चाहती कि जो उन बच्चों ने फेस किया है वो आप भी फेस करें, क्योंकि उनका आइल्स एक्सपायर हो चुका है, वो दो या तीन बार Refusal लेके बैठे हुए हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो अभी उनका वर्क का ऑप्शन बचता है, जो L M I A category में उनको Canada वर्क के लिए या फिर australia वर्क के लिए जनरल कैटेगरी में भेजने की मैं कोशिश कर रही हूँ। और वो तो बहुत ज़्यादा फ्रॉड चला हुआ है ये आज के टाइम में, तो इनसे बचिए। और लास्ट में मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि आइल्स और पीटी करने से पहले आप कंप्लीट नॉलेज लीजिए, आपकी स्टडी में गैप कितना है, आपके कितने परसेंटेज हैं, क्या आप कैपेबल हो स्टडी पे फाइल लगाने के लिए, या Canada australia में जो टर्म्स एंड कंडीशन है उनके अकॉर्डिंग आप फिट बैठते हो या नहीं। और कोचिंग इंस्टीट्यूट से भी लास्ट रिक्वेस्ट है मेरी, जब भी कोई स्टूडेंट आइल्स और पीटी करने के लिए आता है तो आप उनके एजुकेशनल जो परसेंटेज वगैरह है या कितना गैप वगैरह है उनको कंसिडर करके आप उनको सजेस्ट कीजिए। मे बी आप मेरी बातों को ध्यान से सुनेंगे और उनको फॉलो करेंगे। Thank you so much.